रक्षा बंदन भाई बहनों का एक पर्व है जो भारत में बहुती उत्सा के साथ मनाया जाता है। ये त्योहार यूं तो हिंदू में प्रचलित है पर इसे भारत के सभी दुर्मों के लोग समान उत्सा और भाव से मनाते हैं। पूरे भारत में इस दिन का महोल देखने लाइक होता है और हो भी क्यों ना यही तो एक ऐसा विशेश दिन है जो भाई बहनों के लिए बना है। यूं तो भारत में भाई बहन के बीच प्रेम और कर्तव्य की भूमिगा किसी एक दिन का मोताज नहीं है पर रक्षबंदन के एतिहासिक और धार्विक महत्व की वज़े से ये दिन इतना महत्वपूर्ण बना है। बर्सों से चला आ रहा ये तिहार आज भी बेहत हर्शोलास के साथ मनाया जाता है। हिंदो श्रावन मास यानि जुलाई और अगस्त की पूर्निमा के दिन मनाया जाने वाला ये तिहार भाई का बहन के प्रती और बहन का भाई के प्रती प्यार का प्रतीक है। रक्षा बंधन पर बहने भाईयों की दाही निक लाईं पर राखी बानती हैं, उनका तिलक करती हैं और उनसे अपनी रक्षा का संकल्प लेती हैं. हाला कि रक्षा बंधन की व्यापकता इससे कहीं जादा है. रक्षा बंधन सिर्फ भाई पहन के बीच कार्य कलाप नहीं रह गया है. राखी देश की रक्षा, प्रयावरन की रक्षा, हितों की रक्षा आदी के लिए भी बांदी जाने लगी है. रक्षा बंधन का इतिहास हिंदू पुरान कथाओं में है. वामनावतार नामक पुरानिक कथा में रक्षा बंधन का प्रसंग मिलता है. कथा कुछ इस परकार है. राजा बली ने यग्य संपन कर स्वर्ग पर अधिकार का प्रयतन किया. तो देवराज इंद्र ने भगवान विश्नु से प्रार्थना की. विश्नु जी वामन बनकर राजा बली से भिक्षा मांगने पहुंच गए. गुरु के मना करने पर भी बली ने तीन बगभूमी दान कर दी. वामन भगवान ने तीन बग में अकाश, पताल और धर्ती नापकर राजा बली को रिसातल में भेज दिया. उसने अपनी भक्ती के बल पर विश्नु जी के हर समय अपने सामने रहने का वचन ले लिया. लक् गश्मी जी बली के पास गई और रक्षा सुत्रबांद कर उसे अपना भाई बना लिया. बदले में वे विश्नु जी को अपने साथ ले गई. उस दिन शावन मास की पूर्निमा तिथी थी. इतिहास में राखी के महत्व के अनेक उल्लेक मिलते हैं. मेवाड की महरानी कर्म ने मुगल राज हुमायूं को राखी भेज कर रक्षा याचना की. हुमायूं ने मुसलमान होते हुए भी राखी की लाज रखी. कहते हैं सिकंदर की पतनी ने अपने पती के हिंदु शत्रू पुरु को राखी बांद कर उसे अपना भाई बनाया था और युद्ध के समय स सिकंदर को ना मारने का वचन लिया था पुरु ने युद्ध के दुरान हाथ में बंदी राखी का और अपनी बहन को दिये हुए वचन का सम्मान करते हुए सिकंदर को जीवन दान किया था महा भारत में भी राखी का उलेक मिलता है जब युद्धिष्टिर ने भगवान कृष्ण से पूछा कि मैं सभी संक्टों से कैसे पर रह सकता हूँ तब कृष्ण ने उनकी तथा उनकी सैना की रक्षा के लिए राखी कात्योहार मनाने की सिलह दी थी शिशुपाल का वद करते समय कृष्ण की तरजनी में चोट आ गई तो द्रोपदी ने लहू रोकने के लिए अपनी साडी फाड कर उनकी उंगली पर बांदी थी यह भी शावन मास की पूर्णिमा का दिन था कृष्ण ने चीर हरन के समय उनकी लाज बचा कर यह कर्च चुकाया था रक्षा बंधन के पर्व में प्रसपर एक दुसरे की रक्षा और सहयोग की भावना नहित है आज यह त्योहार हमारी संस्कृती की पहचान है और हर भारतवासी को इस त्योहार पर गर्व है लेकिन भारत में जहां बहनों के लिए इस विशेश पर्व को मनाया जाता है वहीं कुछ लोग ऐसे भी हैं जो भाई की बहनों को गर्व में ही मार देते हैं आज कई भाईयों की कलाई पर राखी सिरफ इसलिए नहीं बन पाती क्यूंकि उनके बहनों को उनके माता पिता ने इस दुनिया में आने ही नहीं दिया जो की बहुत शर्मनाक बात है कि जिस देश में कन्या पूजन का विधान शाश्त्रों में भी हुआ है वहीं कन्या भुरून हत्या के मामले देखने को मिलते हैं यह दिहार हमें यह भी याद दिलाता है कि हमारी बहने जीवन में कितना महत्व रखती है तो आईए इस रक्षा बंधन पर अपनी बहन के प्रती और दुसरी तो आईए इस रक्षा बंधन को प्रेम और प्यार से मिल मनाएं तो आईए इस रक्षा बंधन प्रेम का प्रतीक बने और ब्रून हत्या को रोकने के लिए प्रण ले आप सभी को रक्षा बंधन की हार्दिक शुब खामना है